यो यूट्यूब, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। बेसिकली आज जिस मूवी का मैं रिव्यू करने वाला हूँ गाइस, ये बहुत ही नो एंटिसिपेटेड, बहुत ही बड़ी पैमाने पर और बहुत से ए लिस्टर मूवीज स्टार इस मूवी में उन्होंने साइन अप किया है। और बेसिकली इस मूवी में उन्होंने बहुत सारे बड़े से ट्रिपल ए रेटेड बहुत सारे बड़े मूवी स्टार जैसे कि JavierBardem, TimothéeChalamet, RebeccaFerguson, Zendaya, OscarIsaac, JasonMomoa, JoshBrolin और DaveBautista जैसे बड़े बड़े कलाकार इस मूवी में इन्होंने हायर किए हैं। बेसिकली ये मूवी है Dune. अब तक तो आप इसका नाम गेस कर ही चुके होंगे। ये मूवी बेस्ड है FrankHerbert की जो साइंस फिक्शन नॉवेल है उसके ऊपर आधारित है ये। इसके ऊपर मल्टीपल शोज बन चुके हैं, मूवीज बन चुकी है। बट ये मूवी इतनी एंटीसिपेटेड क्यों थी और उसके बारे में एक्सपेक्टेशन इतनी बड़ी क्यों थी? क्योंकि इसके अंदर जो इसका बजट था और इसके अंदर जो बेसिकली जो बड़े बड़े स्टार्स इसके अंदर you know sign up किए थे इस मूवी को करने के लिए, इसके बाद जो एक्सपेक्टेशन बनी थी, you know TimothéeChalamet basically बहुत इन्होंने अपनी एक्टिंग प्रोवेस को प्रूव कर चुके हैं। उसी तरह से OscarIsaac और JoshBrolin, JavierBardem, ये बहुत बड़े बड़े एक्टर हैं। बेसिकली ये मूवी है Scifi और इसके अंदर ह्यूमैनिटी का फ्यूचर दिखाया गया है कि कई हजारों साल बाद किस तरह से ह्यूमन पूरे इंटरप्लानिटरी सिस्टम में वो लोग स्पीसीज बन जाते हैं और किस तरह से एम्परर के अंतर्गत जो बड़े बड़े हाउसेस हैं, जैसे कि हाउस ऑफ Atreides जो कि कंट्रोल करता है सी प्लैनेट कैलाडन को, और हाउस ऑफ हरोकनेन बेसिकली कंट्रोल करता था प्लैनेट Arrakis, जिसके ऊपर Spice पाया जाता है जो कि और किसी प्लैनेट पे नहीं पाया जाता था। और जो Spice है उसका यूज करके जो लोग हैं जो रूल करते थे वो अपनी लाइफ को बढ़ा सकते थे और इंटरप्लेनेटरी सिस्टम को ट्रैवल करने में जो मेन Spice मदद करता था, उसके कारण उसकी जो डिमांड रहती है और उसी के कारण जो प्लैनेट Arrakis रहता है उसके ऊपर जो एम्परर है उसका अपने हाउसेस जो उसके अंतर्गत रहते हैं उन्हें भेजकर उसके ऊपर कंट्रोल रखता है और उसकी वो माइनिंग करते रहता है। बेसिकली पिक्चर में ये एक जिस तरह से हम वॉर मूवी देखते हैं या पीरियड मूवी देखते हैं, उसके अंदर एक एम्परर के अंतर्गत जो दो हाउस रहते हैं किस तरह से अपने प्रभुत्व को बढ़ाने के लिए एक दूसरे के खिलाफ चाले चलते रहते हैं। पर यहाँ पे एम्परर चाल चलता है और हाउस ऑफ Atreides जो कि ये काफी you know control करता है सी पावर के ऊपर और एयर पावर के ऊपर, वो चाहते थे कि वो पावर कंट्रोल करे सैंड पावर के ऊपर, बट उसको कंट्रोल करने के लिए, उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए हाउस ऑफ Atreides को Arrakis प्लैनेट की जिम्मेवारी देते हैं, जो कि हाउस ऑफ हरोकनेन जो कंट्रोल करता था। इससे वो करता क्या है, एक तरह से वो एक चाल चलता है जिससे कि हाउस ऑफ Atreides जो कि काफी पावरफुल हाउस हो जाता है उसे खत्म करने की चाल चलता है। इसके अंदर जो OscarIsaac जो कि हाउस ऑफ Atreides का मुखिया रहता है वो एक गैम्बल लेता है कि जब वो एयर पावर और पा, पानी के पावर को कंट्रोल करता है तो वो किस तरह से सैंड के पावर को कंट्रोल कर सकेगा और वहां की जो जाति है, जो लोग वहां के मूल निवासी है, उनसे वो दोस्ती करके वहां के सैंड पावर को भी कंट्रोल करके वो एक तरह से चैलेंज कर सकता है एम्परर को भी। वो इस नतीजे से जाता है, बट ये उसे मालूम नहीं रहता है कि उसके ऊपर हमला होने वाला है और उसे तबाह कर दिया जाता है। गाइस ये मूवी पूरी यही है और इसके अंदर एक प्रोफेसी कही गई है जो कि बेने जेसेरिट, वो उनका काम रहता है किस तरह से शैडो में रहकर पूरी जो Empire है उसको कंट्रोल करना। उनका मानना रहता है कि हाउस ऑफ Atreides का जो के ड्यूक लेटो Atreides की जो कंक्यूबेन रहती है जेसिका, उससे एक लड़की की अपेक्षा करते हैं जिससे कि उसके बाद जो लड़का होगा वो एक तरह का मसाया होगा जो कि फ्यूचर की घटनाओं को देख देख पाएगा और एम्परर को हटाने में मदद करेगा उनकी। बट जो जेसिका Atreides रहती है, जो TimothéeChalamet की माँ है, वो लड़की बेयर करने के जगह पर वो लड़के को बेयर कर लेती है, बट वो उसे सारे अपनी जो टेक्निक्स रहती है वो सिखाती है। इससे होता क्या है कि जो उनका भी सपोर्ट रहता है हाउस ऑफ Atreides को, वो हट जाता है। और उसके बाद दिखाया गया है किस तरह से TimothéeChalamet का जो कैरेक्टर है the one, जो कि इस दुनिया में वो एक तरह से मसाया के रूप में आएगा और जो Arrakis को you know absolutely वहां पे जाके उनके लोगों को लीडरशिप देगा और आगे उनको ले जाकर एम्परर के खिलाफ खड़ा करके उन्हें खत्म करेगा और खुद जाके एम्परर बन जाएगा। बेसिकली ये मूवी और जो बुक्स है इसके अंदर यही स्टोरी है। इसमें आधा पार्ट इसमें इन्होंने फिल्म किया है, जो सीक्वल का आएगी उसके अंदर वो सेकेंड पार्ट होगा जिसके अंदर की जो एंडिंग होगी। बेसिकली ये मूवी बताई तो गई है, एक प्रीमाइस है कि Scifi मूवी है, बट ये मूवी Scifi होने के जो दावा करती है उसके ऊपर उतरती नहीं है, क्योंकि जो भी वॉर होते हैं, जो भी फाइटिंग्स होती है, इसके अंदर दिखाया गया है कि वो छोटी सी तलवार के साथ करते हैं। जैसे कि प्राचीन दुनिया में ना लोग लड़ते थे तलवार के साथ, जो कि अभी लोग लोग बंदूक से लड़ते हैं, लेजर से लड़ते हैं, you know I mean कितने सारे बम से लड़ते हैं, बट यहाँ पे जो लड़ाई होती है पूरी सेना एक दूसरे से भिड़ती है तो तलवार से लड़ती है। I mean it is so joking कि you know जैसे कि स्पेस सूट पहन के वो लोग तलवार से लड़ाई कर रहे थे। और जो कि इसमें दिखाया गया है कि इसमें बड़े बड़े एक्टर्स हैं, JoshBrolin, DaveBautista, I mean इनको क्यों लिया गया है, इनका क्या कैरेक्टर था, इनको जो साइड कैरेक्टर रखना ही था, इनको मारना ही था, तो इन्हें हायर क्यों किया गया है? ज्यादा पैसा था क्या, इसको खत्म करना था क्या? मूवी को इतनी बोरिंग बनाया गया है, मूवी बिल्कुल अनअट्रैक्टिव, बोरिंग, मेसी और absolutely you know doesn't capture you, और मूवी आपको कैप्चर करती ही नहीं है। मेरे को तो बिल्कुल भी इंटरेस्ट में पैदा हुआ ही नहीं। जो एक्सपेक्टेशन थी कि मूवी में कुछ होएगा, वो बार बार आप एक्सपेक्टेशन पे ही रहते हैं और मूवी में कुछ भी ऐसा घटता नहीं है। और मूवी में बेसिकली जो उन्हें दिया गया है मटेरियल वो एक्टर्स वही करेंगे। तो मेरा पॉइंट जो आता है बेसिकली ये डायरेक्टर की जो you know mess up है, जो मेन इस मूवी के जो डायरेक्टर है DenisVilleneuve, I think मैंने उसको करेक्टली स्पेल किया है। बेसिकली इन्होंने ऐसी ही movie Blade Runner two twenty forty nine भी बनाई थी, जो कि you know cult classic Blade Runner की जस्ट सीक्वल थी। बट इनका जो मैं बोल सकता हूँ कि प्रोवेस है, इनका ये जो you know खूबी है कि ये कल्ट क्लासिक मूवीज और जो लेजेंडरी बेस्ट सेलिंग जो स्टोरी नॉवेल है, Scifi नॉवेल थी, बर्बाद करने में इन्हें एक्सपर्टीज है।
बेसिकली इनकी जो मूवीज है एब्सोल्युटली ये you know fake director है, मुझे तो ऐसा लगता है, क्योंकि जो जो भी मूवी क्रिएट करते हैं वो उस मूवी के मटेरियल को इतना बेकार ट्रीट करते हैं कि ये मूवी में न तो कोई इतना अच्छा आपको स्कोर लगता है जो कि हैंस जिमर ने दिया है, जिसने कि क्रिस्टोफर नोलन की टेनेट मूवी को डकार दिया था कि मैं Dune की मूवी को करूंगा, मैं उसका फैन हूं, मैं उसको स्कोर करूंगा, आपकी मूवी को मैं टाइम नहीं दे सकता। ये मूवी बात तो करती है बिग गेम की, बट ये मूवी में बिग गेम कुछ दिखता नहीं है। एक बार एक कीड़ा दिखाया है, उसका मुंह दिखाया बस, और इस मूवी में कुछ भी नहीं है। नहीं इस मूवी में Action है और Action के नाम पर तलवार की फाइटिंग है। I mean कौन सी पीरियड मूवी हम देख रहे थे, अब तो Scifi मूवी देख रहे थे ना। इसके अंदर कोई स्पेसिफिक फाइटिंग नहीं है, कोई चीज के अंदर इंटरेस्टिंग नहीं है। इसके अंदर बिग बिग बात होती है, बट उसके अंदर जो मेन मेन हीरो के बारे में बताया गया कि वो फ्यूचर देख सकता है, कुछ स्पेशल कर सकता है, वो भी नहीं दिखाया है इसके अंदर। और बड़े बड़े कैरेक्टर उसके बाद एक एक के बाद एक एक के बाद अपने आप को सुसाइड मिशन पे जाते हैं और खत्म कर दिए जाते हैं। तो मूवी में इतने बड़े बड़े एक्टर लेने की क्या जरूरत थी, मुझे समझ में नहीं आता है। DaveBautista, JasonMomoa, JoshBrolin, OscarIsaac, क्यों लिया गया है इन्हें, समझ में नहीं आया मुझे। और इस मूवी का एक कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट में बात करना चाहूंगा। बेसिकली मुझे ऐसा लग रहा था कि इस मूवी के बारे में कंट्रोवर्सी होनी चाहिए थी, क्योंकि ये मूवी तो डिपिक्ट करती है कि humanity tens of thousands of years के बाद किस तरह से इंटर प्लेनेटरी स्पीसीज हो जाएगी। बट इस मूवी में जो एक Arrakis के जो मूल निवासी दिखाए गए हैं, उन्हें दिखाया गया है इस्लाम के प्रतीक के रूप में बताया गया है किस तरह से वो एक्सट्रीमिस्ट है, किस तरह से वो एक मसाया के, के बारे में एब्सोल्युटली इतना अंधविश्वास करते हैं कि वो आएगा उन्हें बचाएगा। और इस मूवी के अंदर ये पूरा क्लियर साइन दिखता है कि वो इस्लाम के कंटेक्स्ट को ही बोल रहे हैं कि वो कितने हजारों साल बाद इस्लाम इस तरह से ही होगा। और मुझे ऐसा लगा भी था कि कॉन्ट्रोवर्सीज होगी, बट इसके अंदर कोई भी कॉन्ट्रोवर्सी आई नहीं। और डायरेक्टर का you know bold move है, जो कि मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद वो कंट्रोवर्सी करने के लिए ही बनाया गया था, बट ये ये कंट्रोवर्सी कैचअप नहीं हुई और बहुत सारे लोगों ने बात की थी। बट ये मूवी बहुत ही बोरिंग है। और ये मूवी इतने ज्यादा बड़े बड़े स्टार्स होने के बाद, बेस्ट Scifi नॉवेल होने के बाद, इस मूवी को जिस तरह से डायरेक्ट किया गया है, जिस तरह से इसके अंदर Scifi नदारत है, जिसके अंदर से बड़ी बड़ी बातचीत की गई है, उसको इन्हें मूवी पर्दे पर नहीं दिखाया गया है। बड़े बड़े एक्टर्स हैं, उन्हें एक्टिंग रोल के जो चांसेस है वो नहीं दिए गए हैं। और Empire कौन है उसे क्यों नहीं दिखाया गया है? मुझे तो बिल्कुल भी अट्रैक्ट नहीं करती है। जो लोग इसे मास्टरपीस का जो तमगा दे रहे थे, मैं इसे फॉल्स मास्टरपीस कहूंगा। ये मूवी उतनी अट्रैक्टिव नहीं है। यदि मैं इसे रेटिंग देना चाहूं आउट ऑफ टेन, मैं इसे पांच रेटिंग दूंगा। मैं रिकमेंड भी करना चाहूं तो आप लोग प्लीज इसे मत देखिएगा, बहुत ही बोरिंग मूवी है। और बिल्कुल भी जितना भी इसकी फेक बड़ाई की गई है ना, तो ये मूवी उस उन पैमानों पर खरी नहीं उतरती है। बेसिकली Dune मानी जाती थी कि Scifi मूवीज का जो इंस्पिरेशन, स्टार वॉर्स जो भी मूवी बोल लिया जाए Scifi मूवीज, उन्होंने जो भी इंस्पिरेशन लिया है Dune से लिया है।
बट Dune में Scifi है ही नहीं। तो इससे अच्छा आपको मैं रेकमेंड करूंगा एक मूवी जाके देखिए, Star Wars the Force Awakens. ये मूवी आप देखिए, बहुत अच्छी मूवी है। और स्टार वॉर्स मूवीज की जो फ्रेंचाइजी है उसके अंदर ये मूवी देखिए, और उसके बाद में जो लास्ट मूवी आई थी बहुत लोगों को तो नहीं पसंद आई थी, but Star Wars the Rise of Skywalker ये भी मूवी मुझे बहुत अच्छी लगी थी, क्योंकि इसमें जो एंडिंग फाइट है बहुत अच्छी थी। तो ये दो मूवी आप जाके देख सकते हैं, ये मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है। गाइस I hope इस तरह की जो फेक रिव्यूज है आप इससे बचेंगे, और इस तरह की ये मास्टरपीस मूवी तो नहीं है गारंटेड। इसके बदले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि जो मूवी मैंने आपको रिकमेंड की है आप उसे देखिए, वो आपको जरूर पसंद आएगी। गाइस मैं मूवी रिव्यू यहीं पे एंड करता हूं, और मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस को लाइक करेंगे और प्लीज इसे शेयर करिए, जिससे कि मेरे को अपने चैनल को बढ़ाने में मदद मिले। मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। आप लोगों को मेरा प्रेम भरा नमस्कार।